TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe. Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV.
मैं हूँ रुखसार शहजाद। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। कनाडा के शहर टोरंटो में होने वाली शदीद बर्फबारी में पीआईए का तैयारा बड़ी तबाही से बच गया। टोरंटो में बर्फानी तूफान के बाद बहाली के काम जारी। मेयर टोरंटो का कहना है कि बहाली के कामों में कई हफ्ते लग सकते हैं। कनाडा ने ओमिक्रॉन से मुतालिक चीन के बयान को मुस्तरद कर दिया। कनाडा का कहना है कि डाक के ज़रिए ओमिक्रॉन फैलाने का इल्ज़ाम मुज़ाहिका खेज़ है। चीनी हुकाम को इस हवाले से मज़ीद तहकीक की ज़रूरत है। कनाडा में कोरोना केसेस की तादाद 28 लाख से तजावुज़ कर गई। हलाकतें इकतीस हज़ार छः सौ उनासी हो गईं। मुल्क भर में चौबीस लाख अड़तीस हज़ार तीन सौ छियानवे से ज़ायद मरीज़ सेहतयाब हो चुके हैं। तैयब उर्दवान का रूस को यूक्रेन पर हमला करने से बाज रहने का मशवरा। जर्मन वज़ीर ख़ारजा का कहना है कि रूस ने यूक्रेन पर हमला किया तो उसे भारी कीमत चुकाना पड़ेगी। नेटो के सेक्रेटरी जनरल ने रूस और नेटो इत्तेहाद को दोबारा मुज़ाकरात की दावत दी थी। इस्लामी ममालिक को अमारात इस्लामिया तस्लीम करने में पहल करनी चाहिए। अफगान वज़ीर आज़म मुल्ला मोहम्मद हसन अखून का आलमी इदारों से बुनियादी इमदाद फराहम करने का मुतालबा। अफगान वज़ीर आज़म का कहना है कि अमारात इस्लामिया करप्शन के ख़ात्मे और सिक्योरिटी करने की भरपूर सलाहियत रखती है। ओमिक्रॉन का ख़तरा, न्यूजीलैंड ने सरहदें बंद कर दी। कोरोना वायरस, बरतानिया में चार सौ अड़तीस अफराद जान से चले गए। ऑस्ट्रेलिया में एक रोज़ के दौरान कोरोना के एक लाख से ज़्यादा केसेस सामने आ गए। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ।
ग्रीनिश हैंड सैनिटाइजर ना ऑयली ना स्टिकी ना बदबू और मुकम्मल अब्जॉर्प्शन और हाथ नर्म, मुलायम और साफ। आज ही अपनी करीबी फार्मेसी से ख़रीदें या हमारी वेबसाइट पर ऑर्डर करें। www.greenish.com।
कनाडा के शहर टोरंटो में बर्फानी तूफान के बाद बहाली के काम का आगाज़ कर दिया गया है, जबकि पहले मरहले में सड़कों को खोलने और दीगर ज़राए आमदोरफ्त और बिजली की तनसीबात की बहाली के लिए काम किया जा रहा है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कनाडा के शहर टोरंटो में होने वाली शदीद बर्फबारी में पीआईए का तैयारा बड़ी तबाही से बच गया। कप्तान ने अपनी माहिराना कारकर्दगी से बाहिफाजत उतार लिया।
इस हवाले से पी आई ए ज़राए का कहना है कि बोइंग ट्रिपल सेवन तैयारा टोरंटो एयरपोर्ट के करीब था कि शदीद बर्फबारी शुरू हो गई और तैयारा बर्फानी तूफान की जद में आ गया। पी आई ए के कप्तान ने हाजिर दिमागी और महारत का मुजाहरा करते हुए तैयारे को कंट्रोल किया और बाहिफाजत टोरंटो एयरपोर्ट पर उतार लिया। तैयारे की लैंडिंग होते ही टोरंटो एयरपोर्ट अथॉरिटी के अमले ने रनवे और अतराफ के एरिया को कवर किया और हंगामी बुनियाद पर मशीनरी के जरिए बर्फ़ हटाने का काम शुरू कर दिया। ज़राए के मुताबिक परवाज़ पी के सेवन नाइन सेवन लाहौर से टोरंटो पहुंची थी। परवाज़ को बाहिफाजत उतारने पर पी आई ए के सी ई ओ अरशद मलिक ने कप्तान और फ़िज़ाई अमले को शाबाशी देते हुए उनकी कारकर्दगी को सराहा। सी ई ओ अरशद मलिक ने टोरंटो एयरपोर्ट इंतजामिया का भी शुक्रिया अदा किया, जिन्होंने रनवे पर से फौरी तौर पर बर्फ़ हटाकर तैयारे को पार्क करवाया। टोरंटो और जी टी ए के इलाकों में बर्फानी तूफान के बाद बहाली के काम का आगाज़ कर दिया गया है और पहले मरहले में सड़कों को खोलने और दीगर ज़राए आमदोरफ्त और बिजली की तनसीबात की बहाली के काम का आगाज़ कर दिया गया है। हुक्काम का कहना है कि आइंदा चंद दिनों में सूरत हाल मामूल पर आ जाएगी और शहरी सहूलियात के तमाम ज़राए को बहाल कर दिया जाएगा। टोरंटो के मेयर जॉन टोरी का कहना है कि बहाली का काम 24 घंटे जारी रहेगा। मेयर जॉन टोरी का कहना है कि पीर को बड़े पैमाने पर बर्फानी तूफान ने बड़ी शाहराहों को बंद कर दिया और नकलो हमल, स्कूलों, कूड़ा उठाने और दीगर चीज़ों पर तबाही मचा देने के बाद सफाई का काम मुमकिन तौर पर तीन दिन से ज़्यादा जारी रहेगा। बर्फ़ की सफाई आमतौर पर बहत्तर घंटे की मुद्दत के लिए बताई जाती है, लेकिन इसे इससे आगे बढ़ाया जा सकता है और इम्कान है कि इसे किसी हद तक इससे आगे बढ़ाया जाएगा, क्योंकि मेरे ख्याल में बर्फ़ हटाने के इस काम में वक्त लगेगा। टोरी ने कहा कि जिसको भी बाहर जाना ज़रूरी नहीं है उसे घर में रहना चाहिए और जिनको बाहर निकलना बहुत ज़रूरी है वो अपनी ज़ाती गाड़ियाँ इस्तेमाल करने से गुरेज करें, क्योंकि बहुत सी गाड़ियाँ फंस गई हैं और रास्ते रोक रही हैं।
कनेडियन हुकाम ने चीन की जानिब से इस दावे को मुस्तरद कर दिया है कि कनाडा से पार्सल के ज़रिए ओमिक्रॉन चीन भेजा गया। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कनाडा ने चीनी महकमा सेहत के हुक्काम के इस दावे को कि कोविड नाइन्टीन की ओमिक्रॉन वेरिएंट बीजिंग के एक रिहायशी को कनाडा से बाकायदा मेल के जरिए भेजा गया था, पीर को मज़हका खेज़ और मज़ाहिया करार देकर मुस्तरद कर दिया। एक चीनी सरकारी खबररसां इदारे ने सबसे पहले इत्तला दी कि सात जनवरी को बीजिंग का रिहायशी कनाडा से एक ख़त या पार्सल जो हांगकांग से गुजरा था मौसूल करने के बाद ओमिक्रॉन का शिकार हुआ। चीनी रिपोर्ट ने इस दावे को Beijing centre for disease control के डिप्टी डायरेक्टर से एक ब्रीफिंग में मंसूब किया। ओटावा यूनिवर्सिटी में चीन की माहिर मार्गरेट मैक क्योक जॉन्स्टन, जिन्होंने तीन दहाइयों से ज़्यादा अरसा वफाकी पब्लिक सर्विस में चीन के मसाइल पर काम किया, कहा कि चीनी हुक्काम को कोविड नाइन्टीन के फैलाव से मुतालिक जदीद तरीन साइंसी मवाद के बारे में जानने की ज़रूरत है। इब्तदाई दिनों के बरक्स साइंसदानों ने वाज़ेह किया है कि ये किसी सतह पर नहीं रहता है। ये कहना कि ये डाक के जरिए आया जो कनाडा से आए मज़हका खेज़ है। कनाडा पोस्ट के एक बयान में कहा गया है।
फ़िलहाल दरामद शुदा सामान या पैकेजेस से कोविड नाइन्टीन के मुंतकिल होने का कोई सबूत नहीं है। मैक क्योक जॉन्स्टन ने कहा कि चीनी इल्ज़ाम से पता चलता है कि उसकी क़यादत दो हज़ार अठारह में हाई टेक एग्जीक्यूटिव मेंग वानझू की गिरफ्तारी पर तवील अरसे से जारी तनाज़े पर अब भी कनाडा से नाराज़ है। एक हवालगी केस जिसे गुज़िश्ता साल खारिज कर दिया गया था, जिसे अब कनाडा ने वापस जाने की इजाज़त दे दी थी। इस मामले ने कनाडा और चीन के ताल्लुकात को बहुत निचली सतह पर पहुंचा दिया। मैक क्यूक जॉन्स्टन ने कहा कि चीनी सदर शी जिनपिंग ज़ाती तौर पर मैंग की गिरफ्तारी से नाराज़ हैं और मुमकिन तौर पर जब भी मौका मिले कनाडा को निशाना बनाते हैं।
कनाडा में कोरोना वायरस के सबब सबसे ज़्यादा हलाकतें क्यूबेक सूबे में हुई हैं। सूबे में कोरोना वायरस के मजमूई केसेस की तादाद आठ लाख एक हज़ार एक सौ तिरपन है। मज़ीद तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव में एक बार फिर इजाफा देखने में आ रहा है। कनाडा में कोरोना वायरस से मुतासरा अफराद की तादाद अट्ठाईस लाख से तजावुज़ कर गई है। आखिरी इत्तलात के मुताबिक कनाडा भर में कोरोना के मरीजों की मजमूई तादाद अट्ठाईस लाख एक हज़ार चार सौ इक्यावन तक जा पहुंची है, जबकि हलाकतें इकतीस हज़ार छः सौ उन्नासी हो गई। मुल्क भर में चौबीस लाख अड़तीस हज़ार तीन सौ छियानवे से जायद मरीज सेहतयाब हो चुके हैं। ऑन्टेरियो सूबे में कोरोना केसेस की तादाद सबसे ज़्यादा है। सूबे भर में कोरोना वायरस से मुतासिर होने वालों की तादाद नौ लाख छप्पन हज़ार छः सौ सात तक जा पहुंची है, जबकि हलाकतों की तादाद दस हज़ार छः सौ अट्ठाईस है। कनाडा में कोरोना वायरस के सबब सबसे ज़्यादा हलाकतें क्यूबेक सूबे में हुई हैं। सूबे में कोरोना वायरस के मजमूई केसेस की तादाद आठ लाख एक हज़ार एक सौ तिरपन है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस के बायस होने वाली हलाकतों की तादाद बारह हज़ार तीन सौ चौंसठ तक पहुंच चुकी है। कैनेडियन सूबे अल्बर्टा में भी इस मोहलिक वबा में इजाफा देखने में आ रहा है। अल्बर्टा सूबा इस वक्त कोरोना वायरस की वजह से बहरानी सूरत हाल का सामना कर रहा है। सूबे में चार लाख बावन हज़ार तीन सौ इक्यासी अफराद कोरोना से मुतासिर हो चुके हैं, जबकि तीन हज़ार चार सौ तीन अफराद हलाक हो चुके हैं। ब्रिटिश कोलंबिया में केसेस की तादाद दो लाख निन्यानवे हज़ार एक सौ छियालीस है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस से होने वाली हलाकतों की तादाद दो हज़ार चार सौ नब्बे है।
तुर्क सदर तैयब उर्दवान का कहना था कि यूक्रेन कोई आम मुल्क नहीं बल्कि एक ताकतवर मुल्क है जिसके बैनुल अक़वामी सतह पर दोस्त मौजूद हैं। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं।
तुर्की के सदर रजब तैयब उर्दवान ने रूस को यूक्रेन पर हमला करने से बाज रहने का मशवरा दिया है। कौम से खिताब में सदर उर्दवान का कहना था कि यूक्रेन कोई आम मुल्क नहीं बल्कि एक ताकतवर मुल्क है जिसके बैनुल अक़वामी सतह पर दोस्त मौजूद हैं। तुर्क सदर ने मजीद कहा कि किसी इलाके पर हमला करके उस पर कब्जा करना आसान नहीं और मास्को का यूक्रेन पर हमला करने का इरादा हकीकत पसंदाना नहीं है। नेटो के सेक्रेटरी जनरल स्टोल्टनबर्ग ने रूस और नेटो इत्तेहादियों को दोबारा मुज़ाकरात की दावत दे दी। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक जर्मन चांसलर ओलाफ शोल्ज़ ने बातचीत के बाद सहाफ़ियों से गुफ्तगू में कहा कि नेटो रूस कौंसल में मुजव्वज़ा मुज़ाकरात का सिलसिला जल्द शुरू होगा, जिनका मकसद न सिर्फ अपने खदशात का सदेबाब बल्कि रूसी खदशात को भी सुनना है।
जर्मन वज़ीर ख़ारजा का कहना है कि रूस ने यूक्रेन पर हमला किया तो उसे भारी कीमत चुकाना पड़ेगी। मास्को के दौरे के दौरान रूसी हम मनसब के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस में जर्मन वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि बर्लिन अपने इकदार के तहफ़्फ़ुज़ की खातिर अपना मुआशी नुकसान भी बर्दाश्त कर लेगा। रूसी वज़ीर ख़ारजा सर्गेई लावरोव ने कहा कि मास्को सिक्योरिटी ज़मानत से मुतालिक मुतालबात अमरीका और यूरोप के सामने रख चुका है। रूस को अमरीका और मगरबी ममालिक के जवाब का इंतज़ार है।
अमारात इस्लामिया अफ़गानिस्तान के वज़ीर आज़म मुल्ला मोहम्मद हसन अखूंद ने आलमी इदारों से मुल्क में सरमायाकारी का मुतालबा कर दिया। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में।
अमारात इस्लामिया अफ़गानिस्तान के वज़ीर आज़म मुल्ला मोहम्मद हसन अखुंद ने आलमी इदारों से मुल्क में सरमाया का मुतालबा कर दिया। अमारात इस्लामिया अफ़गानिस्तान के वज़ीर आज़म मुल्ला मोहम्मद हसन अखुंद ने तकरीब से ख़िताब करते हुए आलमी बरादरी से ये मुतालबा किया। उन्होंने कहा कि इस्लामी ममालिक को अमारात इस्लामिया को तस्लीम करने में पहल करनी चाहिए। मोहम्मद हसन अखुंद ने कहा कि अमारात इस्लामिया करप्शन के ख़ात्मे और सिक्योरिटी करने की भरपूर सलाहियत रखती है और मुल्क में सिक्योरिटी कायम कर दी गई है। वज़ीर आज़म अमारात इस्लामिया ने आलमी इदारों से मुल्क में सरमायाकारी का मुतालबा करते हुए कहा कि आलमी बरादरी अफ़गानिस्तान में बुनियादी इमदाद फराहम करे, आर्जी इमदाद अफ़गानिस्तान के मसाइल का हल नहीं है।
बरतानिया में कोरोना ने ज़िंदगियाँ निगलना शुरू कर दी हैं। गुज़िश्ता 24 घंटों में चार सौ अड़तीस अफराद जान की बाजी हार गए हैं। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
बरतानिया में कोरोना ने जिंदगियां निगलना शुरू कर दी। गुज़िश्ता 24 घंटों में 438 अफराद जान की बाजी हार गए। रिपोर्ट्स के मुताबिक 24 फरवरी 2021 के बाद अमवात की सबसे बुलंद शरह सामने आ गई। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक बरतानिया में तकरीबन एक लाख अफराद में वायरस की तस्दीक हुई है। रूस में मजीद इकतीस हज़ार अफराद वायरस से मुतासिर हुए हैं। दूसरी जानिब ऑस्ट्रेलिया में एक रोज़ के दौरान कोरोना के एक लाख से ज़ायद केसेस सामने आ गए। न्यूजीलैंड ने ओमिक्रॉन के ख़तरे के बायस आर्जी तौर पर बैरून मुल्क मुकीम शहरियों और वीज़ा रखने वालों के लिए अपनी सरहदें बंद कर दी। गैर मुल्की खबर रसां इदारे के मुताबिक मंगल के रोज़ न्यूजीलैंड के अहदेदारों ने ऐलान किया था कि आइसोलेशन और करंटीना के लिए अभी मुल्क में जगह दस्तियाब नहीं। माहिरीन के मुताबिक ओमिक्रॉन वेरिएंट डेल्टा वेरिएंट से चार गुना ज़्यादा तेज़ी से फैलता है। ओमिक्रॉन का मरीज़ तीन दिन तक बीमार रहता है, जबकि डेल्टा वेरिएंट का मरीज़ चार दिन तक वायरस की लपेट में रहता है। दोनों वेरिएंट्स में तेज़ बुखार, सर दर्द, नज़ला और जिस्म में दर्द होता है। ओमिक्रॉन के मरीज़ को खुश्क खांसी होती है। डेल्टा वेरिएंट में मरीज़ को सांस की तकलीफ का सामना रहता है। ओमिक्रॉन में गले में खराश, जबकि डेल्टा में गले में दर्द होता है। डेल्टा वेरिएंट में सूंघने और चखने की हिस्स ख़त्म हो जाती है। ओमिक्रॉन में शदीद बीमार होने के इम्कानात सत्तर फ़ीसद तक कम, जबकि अस्पताल जाने के इम्कानात अस्सी फ़ीसद कम हैं।
TAG TV के पाकिस्तान स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TAG TV.
TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe. Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV.